दोस्तों, हाल ही में ही हमारी वायुसेना के लिए सत्तानवे नए तेजस फाइटर जेट की खरीद को मंजूरी मिल चुकी है। तेजस फाइटर जेट की फायर पावर को 10 गुना तक बढ़ाने के लिए आज MBDA ग्रुप की तरफ से दो नए हथियारों को भारत के लिए ऑफर किया गया है। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि पहले हमारी वायुसेना के पास 40 तेजस फाइटर जेट मौजूद थे और इन तेजस फाइटर जेट की परफॉर्मेंस को देखते हुए ही हमारी वायुसेना ने तिरासी और नए तेजस फाइटर जेट का ऑर्डर एचएएल को दिया था, जिनकी डिलीवरी भी फरवरी 2024 से हमको मिलनी भी शुरू होने वाली है। और परसों ही सत्तानवे नए तेजस फाइटर जेट की खरीद को भी मंजूरी मिल चुकी है। तेजस फाइटर जेट के लिए MBDA ग्रुप पहले ही अपनी एसराम मिसाइल और मिटियोर मिसाइल भारत को ऑफर कर चुका है, लेकिन आज MBDA ग्रुप की तरफ से अपने नेक्स्ट जनरेशन के एयर टू सरफेस वेपन यानी कि स्पेयर को भी भारत के तेजस फाइटर जेट के लिए ऑफर कर दिया गया है। साथ में MBDA ग्रुप की तरफ से ब्रिमस्टोन मिसाइल को भी तेजस के लिए ऑफर किया गया है। अगर भारत स्पेयर या फिर ब्रिमस्टोन में से एक भी हथियार को अपने तेजस फाइटर जेट में लगा देता है तो ये दोनों ही हथियार इतने सक्षम है कि ये चाइना और पाकिस्तान की नींद को उड़ाकर रख देंगे, क्योंकि जो ये स्पेयर वेपन है इसको स्पेशली हवा से सतह पर मार करने के लिए बनाया गया है, जिसकी मदद से हम काफी आसानी से दुश्मन देश के bunker, radar station, fuel depot को तबाह कर सकते हैं। इस वेपन का वजन 100 किलोग्राम है। वहीं पर ब्रिमस्टोन मिसाइल की बात की जाए तो इस मिसाइल की रेंज 40 किलोमीटर है, लेकिन अगर इस मिसाइल को ज्यादा ऊंचाई से फायर किया जाता है तो उस समय ब्रिमस्टोन मिसाइल की रेंज 60 किलोमीटर तक हो जाती है। ब्रिमस्टोन मिसाइल का इस्तेमाल इस समय ब्रिटेन अपने प्रीडेटर ड्रोन में भी करता है और जो हम 31 की संख्या में प्रीडेटर ड्रोन अमेरिका से खरीदने वाले हैं उनके लिए भी MBDA ग्रुप ने ब्रिमस्टोन मिसाइल वाले वेपन पैकेज को भारत के लिए ऑफर कर दिया है। और अगर इन दोनों में से एक भी हथियार को हम अपने तेजस फाइटर जेट में लगा लेते हैं तो हमारी फायर पावर 10 गुना तक बढ़ जाएगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको तेजस फाइटर जेट में इन दोनों में से किसी एक हथियार को भी लगाना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.